हलो एंड वैलकम दोस्तो मैं मिस्टर खान और आप देख रहे हैं डिजिटल भीर योटूब चैनल तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप थ्री मॉबाइल लॉंचर के बारे में जिसे यूज करके आप अपनी मॉबाइल फोन को और भी बना सकते हैं जैसा कि आप डिस्प्ले पे देख रहे होंगा दोस्तो यहाँ पर मैं अपनी मॉबाइल फोन में एक लॉंचर को लॉंच किया हूँ और यहाँ पर बोड़े अच्छे तरीके से मॉबाइल फोन काम कर रहा है अगर मान लिए म्यूजिक प्ले करना है तो अगर आप भी जनना चाहते हैं और यह लॉंचर की खासियत और इस लॉंचर को कैसे यूज करेंगा और अपनी मॉबाइल फोन को कैसे अट्रेक्टिब बनाएंगो तो बने रहे हैं इस वीडियो में और लास्त तक देखें इस वीडियो को तो दोस्त चलिए शुरू करते ह तो दोस्तो जिस तीन मॉबाइल लाँचर के बारे में हम जानने हैं इस वीडियो में यह तीनों मॉबाइल लाँचर आपको मिल जाता है करता हूं जिसका नाम है स्ट्रीप लॉंचर जैसे मैं इसे ऑपन करूंगा ऑपन करने के बात यहां पे देखेंगे स्ट्रीप लॉंचर हमारे मोइल में लॉंच हो चुका है अब इसकी क्वालीटी जानते हैं दोस्तों सबसे पहले आप यहां पे किलिक करेंगे तो आपको ट अगर यहां पर आप किलिक करेंगे तो यह home screen नहीं इस launcher और यहां पर आपको मिल जाताया Wi-Fi, Bluetooth, airplane mode, फी जैसे यह ओन होता इसका status मिल जाएगा, यहां पर battery status मिल जाएगा यहां पर आपको मिल जाएगे कुछ popular application और नीचे आपको मिल जाएगा date and time और right hand पे आपको मिल जाता है calling, message, email और यहाँ पे chrome browser और साथ ही साथ आपको मिल जाएगा अप्लिकेशन जो भी आपके mobile phone में इंस्टॉल होंगे categories यहाँ पे बढ़ गए है, A, B, C, D, जैसे कि A categories में जो आ रहा है वो यहाँ पे आ गया, B वाले में यहाँ आ गया, C वाले में यहाँ आ गया, यह इस टाइप से categories बाढ़ रहता है, जो कि काफी बेटर है, तो दोसब इस तरीके से इस launcher को आप use कर सकते हैं काफी बढ़िया त display, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, बहुत सारी चीज़े मिल जाती है, उपर date and time मिल जाता है, नीचे आपको मिल जाता है, वाई वाई, Bluetooth off, यानि उसकी status मिल जाती है, यहाँ पे आपको setting मिल जाता है, आप अपनी themes की setting होगारा कर सकते हैं, यानि launcher की setting, उसके बाद आगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, तो आपको मिल जाता है Google Map, यहाँ पे बैटी स्टेटस मिल जाता है, यहाँ पे left hand मिल जाता है, आपको album मिल जाता है, फोटो मिल जाता है, कल्कुलेटर और setting मिल जाता है, उसके नीचे YouTube, message और calling का button मिल जाता है, अगर इस site बात करें तो आप आपको मिल जाता है, प्ले स्टोर, music और यहाँ पे कुछ messaging और आपको मिल जाता है, जैसे कि Chrome browser हो गया, message हो गया, यहाँ पे आपको chatting app हो गई, अगर आप यहाँ पे बीच में किलिक करते हैं, तो आपकी application open हो जाती है, और इसमें भी application को categories wise बाट कर रखा है, A, B, C, जो जिस categories में, उस categories में यहाँ पे डाल दिया है, अगर इस गोले पे किलिक करते हैं, तो आप time, color, background, status bar, language और stop animation और चेंज कर सकते हैं, बदल सकते हैं, अगर यहाँ पे music प्ले करना है, तो यहाँ पे music पे किलिक करेंगे, Google Play, आप यहाँ से play भी कर सकते हैं, तो यह थी हमारी दूसर भी अच्छा होगा, चलिए, किलिक करते हैं, देखते हैं, लांचर, तो लांचर एक कुछी इस टाइप को आपको देखने को मिलता है, डिस्पले पे, यहाँ पे भी आपको मिल जाता है, उपा, date and time, नीचे आपको मिलता है, वाइफ यहाँ इन तीनों का status मिल जाता है, आपको देखने को मिल जाते हैं, जैसे play store, youtube, यहाँ पे मिल गया आप twitter, facebook, यहाँ पे आपको whatsapp मिल जाता है, instagram, अगर हम setting की बात करें तो setting पे click करने के बाद, theme, color, background, status bar, stop, animation, language, यह सारे चीज़े यहाँ पे set कर सकते हैं, आप अपने according, नीचे आपको मिल जाता है, यहाँ जैसे आप click करेंगे, आपके mobile के application आपको देखने को मिल जाती है, यह launcher भी आपकी application को ABCD categories बाट दिया है, नीचे आपको मिल जाता है, browser और यहाँ पे मिल जाता है, message और यहाँ पे email मिल जाता है, यहाँ पे calling और यहाँ पे आपको मिल जाता है music, यहाँ पे music को add कर सकते हैं, इसके बाद अगर music play करना है, तो आपको simply यहाँ पे play पे click करना है, music play हो जाएगा, तो दोस्तों ऐसे करके आप इन तीनो launcher का use कर सकते हैं, जो की आपके mobile phone को और भी decorate कर देगा है, stylist बना देगा, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ यह तीनो launcher आपको पसंद आई होगी, अग मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो में, thank you for watching दोस्तों, have a nice day